मृत्युञ्जय महादेव त्राहि मां शरणागतम्। जन्म मृत्यु जरारोगैः पीडितं कर्मबन्धनैः।
जय श्री महाकाल आप सभी लोगों को। मैं धनंजय तिवारी अपने चैनल Mahakaal Ka Sewak में आपका सबका एक बार फिर से स्वागत करता हूँ। और आज बात करेंगे तत्व की, ठीक है, कि मेरी आदत है जो चीज़ें कोई बोलेगा नहीं वो चीज़ें मैं उठाता हूँ, ठीक है। और साथ ही साथ एक ऐसी बात जो साधकों के लिए जाननी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, चाहे वो नया साधक हो चाहे वो पुराना साधक हो, ठीक है, क्योंकि गलतियाँ सबसे होती हैं और फिर फल उनका आपको बाद में भुगतना पड़ता है। आप एक से एक गुरु से कोई साधना लेकर के उसको कर लेते हो और बाद में फिर जब वही साधना आपको नकारात्मक परिणाम देते हो तो फिर आप दूसरे किसी के चक्कर में पड़ते हो, ठीक है। देखिए, सबसे पहले बात करते हैं कि हम जो साधनाओं में हम बात करते हैं कि इस साधना में दिक अपना मुख जो है वो पूर्व दिशा में होना चाहिए या उत्तर में होना चाहिए, तो हम लोग ये क्यों बोलते हैं, क्या कारण है इसका? क्योंकि आप लोगों को लोग ये तो बता देंगे कि अपना मुख पूर्व में रखो, अपना मुख उत्तर में रखो, अपना मुख दक्षिण में रखो, लेकिन कोई आपको ये नहीं बताएगा कि क्यों, कारण क्या है इसका। और साथ ही साथ मैं आप लोगों को ये भी बताऊंगा कि कौन सा, कौन सी दिशा किस प्रकार की साधना के लिए प्रयोग में की जा, प्रयोग में लाई जाती है, किस प्रकार की साधनाएं की जाती हैं, किस दिशा में। इसके साइंटिफिक और स्पिरिचुअल दोनों रीजंस हैं, दोनों कारण हैं इसके, ठीक है ना। सबसे पहले मैं बात करूंगा आध्यात्मिक कारणों की, कि क्यों होता है ऐसा कि हम लोग बोलते हैं कि आप पूर्व में मुख कर करके साधना करिए या उत्तर में मुख करके साधना करिए, तो इसका कारण क्या है। देखिए, आध्यात्मिक तौर पे अगर देखा जाए तो पूर्व दिशा जो है, देखिए अब एक तरीके से अगर ये बोला जाए कि कोई दिशा शुभ है कोई दिशा अशुभ है, क्योंकि दक्षिण दिशा जो है, अब आमतौर पे लोग दक्षिण दिशा को अशुभ मानते हैं क्योंकि यह दक्षिण दिशा में यमराज का वास है, यमलोक का वास है, वास है वहाँ पे, नरक का द्वार है वो, नरक मतलब न-, नरक को बोला जाता है कि वो दक्षिण दिशा में स्थित है, ठीक है। मृत्यु के देवता यमराज की दिशा है दक्षिण। लेकिन मेरे मानने के हिसाब से सारी दिशाएं पवित्र हैं क्योंकि सबकी रचना ईश्वर ने ही की है किसी न किसी कारण से, है ना। तो एक चीज़ से हमें भय लगता है, इसका मतलब ये नहीं है कि वो अशुभ हो गई, ठीक है। शनिदेव से हमें भय लगता है, इसका मतलब ये नहीं है कि शनिदेव अशुभ हो गए, ठीक है ना। तो ऐसी बातें हैं।
तो देखिए, हम लोग जो बात करते हैं कि हर हर दिशा का एक अपना महत्व होता है, ठीक है। कोई भी दिशा आप उठा के देख लीजिए, चाहे वो नैऋत्य कोण हो, वायव्य कोण हो, ईशान कोण हो, आग्नेय कोण हो, ठीक है, उत्तर दक्षिण पूर्व पश्चिम, ठीक है, आकाश और पाताल, ये दस दिशाएँ बोली जाती हैं। मैं फिर से बता देता हूँ एक बार आपको ये दसों दिशाएँ। उत्तर दक्षिण पूर्व पश्चिम, वायव्य, ईशान्य, आग्नेय और नैऋत्य, ठीक है, ये आठ दिशाएँ और आकाश और पाताल, ये दो, इनको मिला के दस दिशाएँ होती हैं टोटल, ठीक है। लेकिन हम लोग जो मुख्य तौर पे जो साधनाएँ करते हैं, क्योंकि देखिए अब अगर मैं एक किसी व्यक्ति को बोल दूँ कि नैऋत्य कोण में मुख करके अपनी साधना करो, तो उसको यही नहीं पता चलेगा कि नैऋत्य कोण की दिशा आखिरकार है कौन सी, और ना ही आप लोगों को जानने की ज़रूरत है, ठीक है, क्योंकि ये दूसरी चीज़ें हैं, इनको इसका इस अगर इस पे बात करूँगा तो ये चीज़ें अलग दिशा में चली जाएंगी। इसीलिए जो मैं आज बात करने आया था मैं वहीं बात करूँगा केवल। तो जैसे कि मैंने बताया कि दस दिशाएँ होती हैं टोटल, ठीक है। आप कोई बोलता है चार है, कोई बोलता है आठ है, और अगर किसी को ये पता है कि दसों दिशाएँ होती है तो उसको इनके नाम नहीं पता होते, ठीक है ना। तो दस दिशाएँ होती हैं, लेकिन इन दसों दिशाओं में हर दिशा का अपना एक महत्व होता है। हम लोग यहाँ पे बात करेंगे केवल उत्तर, दक्षिण, पूर्व और पश्चिम की, ठीक है। देखिए, उत्तर दिशा अगर हम मैप के नक्शे पे देखें तो उत्तर दिशा में हिमालय स्थित है, जहाँ पर कैलाश पर्वत है, ठीक है। और कैलाश पर्वत पर भगवान शिव का निवास स्थान माना जाता है, ठीक है। कि हम ये बोलते हैं कि कैलाश इस पर भगवान शिव का निवास स्थान है। तो भगवान शिव का जो मुख है वो उनका मुख हो जा, वो उनका जो मुख होता है वहाँ पर, वो होता है दक्षिण दिशा की तरफ, क्योंकि जब उनकी पीठ उत्तर की ओर होगी तो उनका मुख अपने आप दक्षिण में हो जाएगा, ठीक है। लेकिन हमारे लिए क्या है कि हमारे लिए हम अपने ईष्ट की साधना उनके पीठ के पीछे बैठ के नहीं कर सकते, ठीक है। मतलब अगर मैं आपको बोल दूं कि आप दक्षिण दिशा में साधना करिए, दक्षिण दिशा में मुख करके साधना करिए, तो इसका मतलब ये हो गया कि आपकी पीठ आपके ईश्वर की तरफ हो गई और ये पूर्ण रूप से निषेध है, वर्जित है, ठीक है। इसीलिए हम ये बोलते हैं कि अपना मुख उत्तर दिशा में करिए, ठीक है, क्योंकि यदि आप अपना मुख दक्षिण दिशा में करते हैं किसी भी साधना के लिए, किसी भी साधना के लिए यदि आप अपना मुख दक्षिण दिशा में कर लेते हैं तो इसका सीधा सा अर्थ ये होता है कि आपकी जो, आपका जो पृष्ठ भाग है, आपका जो पार्श्व भाग है, वो आपके ईश्वर की तरफ है और ईश्वर की तरफ कभी भी पीठ करके नहीं बैठा जाता। पहली चीज़। दूसरी चीज़, पूर्व दिशा, ठीक है। पूर्व दिशा में ये जो पूर्व दिशा को जो बोला जाता है तो ये उदयाचल का स्थान होता है, उदयाचल की दिशा होती है, मतलब इस दिशा से सूर्य जो है उदय होता है।
ठीक है। तो हम लोग चाहे अंधेरे कोने में बैठ के साधना करें या बाहर खुले में साधना करें, ठीक है, मंदिर में करें, यदि हमारा मुख पूर्व की ओर है तो सूर्य भले ही किसी भी डायरेक्शन में रहे, ठीक है, सूर्य भले किसी भी दिशा में रहे, लेकिन जो उदयाचल की जो परिस्थितियाँ हैं उस पर, उन परिस्थितियों का लाभ लेने के लिए हमें अपने नेत्र उस तरफ करने होते हैं पूर्व दिशा में, ठीक है। क्योंकि बोलते हैं ना कि अगर किसी स्थान पे देवता की मूर्ति होना अलग बात है और उस देवता की ऊर्जा होना वहाँ अलग बात है। सूर्य की पूर्व दिशा में उदयाचल की ऊर्जा निवास करती है, उदय, उदय उसके उदित होने की ऊर्जा निवास करती है, वास करती है वहाँ पर, ठीक है। और ये कारण है कि हम लोग बोलते हैं कि पूर्व या उत्तर, यही दो दिशाएं ऐसी हैं जहाँ पे जिनमें बैठ के साधना की जानी चाहिए, ठीक है। पश्चिम की बात मैं नहीं करूँगा यहाँ पे, क्योंकि मेरे को पश्चिम का उतना ज्ञान इस समय नहीं है, लेकिन इतना बता देता हूँ आपको कि दक्षिण दिशा में करके मुख, मुख अपने मुख को दक्षिण दिशा में रख करके कोई भी साधना नहीं की जाती है, ना ही कोई क्रिया की जाती है। केवल और केवल तामसिक प्रयोग किए जाते हैं, तामसिक, असात्विक, मारण, मोहन, जो इस प्रकार के आभिचारिक कर्म जो होते हैं, शमशानी क्रियाएं, इस प्रकार की जो चीज़ें होती हैं, ये दक्षिण दिशा में मुख करके की जाती है। क्यों? क्योंकि दक्षिण दिशा यमराज की दिशा है, काल की दिशा है, ठीक है। और इस तरफ मुख करके साधना करने पर कोई भी ऐसी चीज़ जो नकारात्मक होगी वो बहुत जल्द आपसे उलझ जाएगी, ठीक है। तो ये कारण होता है कि हम लोग क्यों ये बोलते हैं कि पूर्व में और उत्तर दिशा में अपना मुख करके साधना की करिए। ऐसा नहीं है कि पश्चिम में साधना नहीं की जाती, पश्चिम में मुख करके भी साधना की जाती है, उसका रहस्य भी मैं जल्दी बताऊंगा आप लोगों को, ठीक है। लेकिन पहले मैं उस चीज़ पे स्पष्ट हो जाऊं कि हाँ, जो मैं सोच रहा हूँ, जो मैं, जो मुझे ज्ञान है वो सही है या गलत है, क्योंकि मैं नहीं चाहता कि एक चीज़ ना पता हो तो उसको सीधा बोल देना चाहिए कि नहीं पता, लेकिन एक चीज़ जो ना पता हो ना तो उसके बारे में अंधाधुंध नहीं बोलना चाहिए कुछ भी, ठीक है। ये मेरा संदेश सभी के लिए है कि अगर आपको अर्ध ज्ञान है या आपको ज्ञान नहीं है तो मुंह बंद रखा करिए अपना, लेकिन भरमाइए मत किसी को भी, किसी को भ्रम में मत डालिए। आप खुद भ्रम में हैं तो आप दूसरों को भ्रम में मत डालिए, ठीक है। क्योंकि अपने आप को सही साबित करने की उसमें ना होड़ में आप दूसरों का नुकसान कर रहे हो। एक साधक नया नया साधना क्षेत्र में आया और उसने यूट्यूब पे कोई साधना देखी अप्सरा की, ठीक है, और उस लड़के ने वो साधना कर ली। साधना करने के बाद हुआ क्या कि उसको वो अप्सरा सिद्ध हो गई। जो अनुभव उस साधना के वीडियो में बताए गए थे, सेम टू सेम अनुभव उसको होने लगे। और काम का सुख और मनमोहक जो उसके अनुभव थे, वो जितने अनुभव उसमें बताए गए थे सारे अनुभव उसको होने लगे और उस उस व्यक्ति को बड़ा आनंद आने लगा। लेकिन धीरे धीरे हुआ क्या कि जब भी वो व्यक्ति कोई साधना करने की वो चेष्टा करता था, ख़ास तौर पर स्त्री तत्व की साधना, माँ दुर्गा की हो गई, लक्ष्मी की हो गई, काली की हो गई, जब भी वो व्यक्ति कोई स्त्री तत्व की साधना करने की चेष्टा करता था, उस व्यक्ति का बुरा, बहुत बुरा हाल हो जाता था। मेरे सामने उस व्यक्ति ने डिप्रेशन, एंग्जाइटी, इंसोमेनिया, ऐसी ऐसी बीमारियाँ उस बंदे ने झेली हैं। उस व्यक्ति का शरीर जो किसी समय में बहत्तर किलो, पचहत्तर किलो का हुआ करता था, आज की डेट में पैंतालीस किलो का बचा है। आज की डेट में वो मेरा शिष्य है, मेरा शिष्य है वो। कौन है मैं उसका नाम नहीं बताऊंगा यहाँ पे, क्योंकि जितने लोग मेरे ग्रुप में हैं वो जानते हैं इस बात को कि वो शिष्य कौन है मेरा, जो इस प्रकार की मुसीबत से जूझ के निकला है। उसने बहुत बहुत कोशिश करी कि ये जो चीज़ है उससे दूर हो जाए, ये उससे अलग हो जाए। वो खुद भी चाहता था, वो भी चाहता था तो भी उससे ये नहीं कर पाता। दूसरी चीज़, जब उस व्यक्ति ने, उस व्यक्ति मेरे शिष्य ने उस व्यक्ति से संपर्क साधने की कोशिश की जिसकी साधना उसने की थी, उस व्यक्ति ने कोई जवाब नहीं दिया, ठीक है, और उसने उसको कोई जवाब नहीं दिया। वो बंदा मरने की कगार पे आ गया था। उसकी मौत उसको अपनी आंखों के सामने दिखाई देती थी। मैंने जब वो व्यक्ति मेरे संपर्क में आया, मैंने उसे अपना शिष्य बनाया, उसे अपना गुरु मंत्र दिया और गुरु मंत्र के जाप से उसमें प्रभाव पड़ा। जो उसके अंदर की जो अप्सरा थी वो तिल मिलाने लग गई, बेचैन रहने लग गई, लेकिन छोड़ा नहीं उसने। अंततः मुझे उसके घर पर जा कर के संकल्पित कर कर के दुर्गा सप्तशती का पाठ करना पड़ा। और आज कल मेरे पास उस व्यक्ति का फ़ोन आया था कि गुरुजी मैं उस अप्सरा से पूर्ण रूप से मुक्त हो चुका हूँ, पूर्ण रूप से, और अब मैं 108 माला डेली अपने गुरु मंत्र की और माँ दुर्गा के नवार्ण मंत्र की कर रहा हूँ। ये बताने का मेरा केवल एक मकसद था कि आप लोग जो नए साधक हैं या जो पुराने भी जो साधक हैं, केवल ये देख करके कि ये चीज़ हमें इतना फ़ायदा दे रही है, वो साधना मत करिए। क्योंकि लोगों की बहुत एक गंदी आदत है आज की डेट में यूट्यूब पर, बहुत गंदी आदत है, मैंने देखी है। ये साधना कर लो तुम्हें धन मिल जाएगा, ये साधना कर लो तुम्हें बल मिल जाएगा, ये साधना कर लो तुम्हें ये मिल जाएगा, वो मिल जाएगा। लेकिन कोई भी व्यक्ति उस साधना से होने वाले दुष्परिणामों को नहीं बताता है, कोई भी नहीं बताता। क्यों? क्योंकि भाई अगर आप दुष्परिणाम बताओगे तो वो साधना करेगा कौन और वो आपकी वीडियो देखेगा कौन? ठीक है।
तो कोई भी ऐसी साधना यूट्यूब से देख करके आप लोग ना करें जिसके बारे में आपको ज्ञान ना हो। दूसरी चीज़, अगर आप कोई साधना ऐसी कर रहे हैं, ठीक है, तो सबसे पहले उस व्यक्ति से बात करिए, उससे इसके प्रभावों को जानिए कि इसका क्या प्रभाव पड़ेगा आपके जीवन पर, ठीक है। कि आप जिसकी साधना कर रहे हो ना, आप जो साधना यूट्यूब पर देख करके कर रहे हो, साधना देने वाले व्यक्ति का उसमें कुछ नहीं बिगड़ेगा, ठीक है। वो तो कहीं से भी उठा के दे देगा आपको साधना की अप्सरा साधना ये कर लो, ये पिशाच साधना ये कर लो, ठीक है। और मैं आपको एक चीज़ और बता देता हूँ कि जिस व्यक्ति ने, जो व्यक्ति अप्सरा और पिशाच की साधनाएं डालता है ना, उसने खुद कभी नहीं करी होती है साधनाएं। ये एक तथ्य है, चाहे लोग स्वीकारे या ना स्वीकारे, वो कभी खुद नहीं करता। क्यों? क्यों? क्योंकि वो जानता है इसके दुष्परिणाम क्या होते हैं। आपको क्या लगता है कि एक अप्सरा से आप एक अप्सरा की सिद्धि करके आप उससे काम वासना की अपनी शांति करवा लोगे तो वो आप अप्सरा आपको ऐसी छोड़ देगी क्या? हम्म, आप लोगों को इस बात का ज्ञान नहीं है कि अप्सराओं का किसी भी रूप में मनुष्यों के साथ में कोई भी शारीरिक संबंध नहीं हो सकता। पुराण उठा के देख लीजिएगा, जिस भी मनुष्य ने ये चेष्टा करी है उसका अंत हुआ है, उसका विनाश हुआ है। अप्सरा एक पृथक योनि है, अप्सरा एक दूसरी चीज़ है, ठीक है, उसका हमसे कोई लेना देना नहीं है। तो आज की आज की वीडियो को मेरे को बनाने का केवल इतना ही मकसद था कि लो आप लोगों को दिशाओं का ज्ञान हो कि कौन सी दिशा जो है किस प्रकार से प्रयोग की जानी चाहिए। आपको मैं बता चुका हूँ, अगर आप दक्षिण दिशा में मुख करके कोई भी साधना करेंगे ना, दक्षिण दिशा में मुख करके की गई कोई भी साधना आपको उल्टा फल दे देती है। करके देख लीजिएगा चाहे तो। जिस नवार्ण मंत्र की साधना आप लोग पूर्व दिशा की ओर मुख करके कर रहे हैं ना, उसी उसी नवार्ण मंत्र की साधना आप लोग दक्षिण दिशा की ओर करके देख लीजिएगा, आपको उसका अंजाम पता चल जाएगा, ठीक है ना। मेरा काम आपको डराने का नहीं है, सत्य बताने का है, क्योंकि मेरी वीडियो आप लोग देखें ना देखें मेरे को कोई फ़र्क नहीं है उस चीज़ से, लेकिन जो देखे वो उस चीज़ को समझे। मेरी बताई हुई चीज़ से अगर किसी एक व्यक्ति का भी भला हो जाता है ना, तो मेरे को बहुत खुशी होती है उस चीज़ से। तो आगे से आप लोगों को दो चीज़ें हैं जो ध्यान में रखनी है कि दक्षिण दिशा में मुख करके कोई साधना नहीं करनी है, ठीक है, और यूट्यूब से आंख बंद करके उठा करके कोई साधना नहीं करनी है, ख़ास तौर पे अप्सरा, पिशाच, डाकिनी, शाकिनी, भूत, बेताल, प्रेत, नहीं मत करिएगा। आप लोगों के, आप लोगों का भाई हूँ मैं, आप लोगों को समझा रहा हूँ। मेरा कोई इसमें पर्सनल वो नहीं है, मेरा कोई पर्सनल इसमें फ़ायदा नहीं है कि आप लोग करेंगे तो मेरा क्या लेंगे यार। सीधी सी बात है कि अगर आप लोगों को करनी है तो करो जाके, मेरे को क्या दिक्कत है।
क्योंकि सीधी सी बात है ना भाई साहब, आप तो मेरे व्यूअर्स हो, आप लोगों को समझाने का मेरा काम है, आप लोग कर, आप लोगों को मैं, आपके कर्म पर मेरा कोई अधिकार नहीं है, आप लोगों को जो करना है वो करोगे। मेरा कर्म है केवल समझाने का, और मैं अपनी, अपना कर्म आज पूर्ण कर चुका आप लोगों को समझा करके, ठीक है। करना ना करना आप लोगों के हाथ में है। बाकी जल्दी फिर आप लोगों से दोबारा मुलाकात होगी। अभी के लिए इस वीडियो में केवल इतना ही। जय श्री महाकाल।